हेलो दोस्तों, आपका अपने YouTube channel study for success 4.0 में स्वागत है। मैं विकास आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। और दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, SSC CHSL के आज एग्जाम शुरू होने स्टार्ट हो गए हैं, तो हमारी पहली शिफ्ट कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपका फ़र्स्ट शिफ्ट में जीएस से क्या क्वेश्चन पूछा गया, मैथ से क्या पूछा गया, रीजनिंग से क्या पूछा गया और इंग्लिश से क्या क्वेश्चन पूछा गया और क्या आज का लेवल रह रहा है और आगे क्या लेवल रहने वाला है। तो मैं आपको जितने भी फ़र्स्ट शिफ्ट के सभी क्वेश्चन है वो आपको मैं सब्जेक्ट वाइज बताने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना है। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें जीएस की, जीएस में हमारे क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं आप ध्यान से समझिए। अगर हमारा जीएस की बात करें तो हमारे जीएस से इसमें आए थे 25 क्वेश्चन, आप सभी को पता है। और 25 क्वेश्चन में अगर हम ओवरऑल बात करें करंट अफेयर की, किसकी, सबसे पहले हम करंट अफेयर की ही बात कर लेते हैं। करंट अफेयर से हमारे कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो हमारे पूछे गए हैं तीन से चार क्वेश्चन। तीन से चार क्वेश्चन हमारे किसके पूछे गए, करंट अफेयर के पूछे गए हैं। और कहाँ से पूछे गए हैं ये दोस्तों, पूछे गए हैं जनवरी 2023 से। और कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं इनमें से एक से दो आपका लास्ट दिसंबर से। कब से? लास्ट दिसंबर से। तो आप जो है ये अभी पीछे की जो करंट अफेयर है रिसेंट की, वो पढ़ के जाइएगा, आपका क्वेश्चन बन जाएगा। और दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर हिस्ट्री की, हिस्ट्री में जो हमारे क्वेश्चन बने थे, एक तो बना था आपका सत्याग्रह से संबंधित, किससे बना था? सत्याग्रह आंदोलन से संबंधित हमारा एक क्वेश्चन बना था। और एक क्वेश्चन बना था हमारा रजिया सुल्तान से संबंधित, किससे बना था? रजिया सुल्तान से संबंधित हमारा क्वेश्चन बना था। ये क्वेश्चन बच्चों ने बताया है कि रजिया सुल्तान मतलब कब से कब तक रजिया सुल्तान का शासन रहा, ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है। और अगर बात करें हम आगे आगे देखते हैं इकोनॉमिक्स की, इकोनॉमिक्स से अगर बात करें, इकोनॉमिक्स से हमारा पूछा गया था सीआरआर की फुल फॉर्म। वेरी सिंपल जो है आपकी ये फुल फॉर्म है, इसका होता है कैश रिजर्व रेशो, आपको याद रखना है। और आगे बात करें अगर हम जियोग्राफी की बात करें, किसकी? ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी से हमारा एक क्वेश्चन देखने को मिला था कर्क रेखा से संबंधित, किससे मिला था? कर्क रेखा से संबंधित जो है हमारा एक क्वेश्चन पूछा गया था। और एक क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों हमारा डोरा पर्वत, क्या पूछा गया था? डोरा पर्वत कहाँ पर स्थित है? ये डोरा पर्वत आपका हो जाएगा राजस्थान में। कहाँ पर है ये दोस्तों? राजस्थान में स्थित है, ये आपको याद रखना है। और यहाँ से जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं, अगर बात करें स्टैटिक जीके की, किसकी बात करें? अगर बात करें हम स्टैटिक जीके की, स्टैटिक से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप यहाँ पर देखिए हमारा जो स्टैटिक है, स्टैटिक से आपका एक क्वेश्चन तो पूछा गया है आपका म्यूजिक से, किससे पूछा गया है? म्यूजिक से पूछा गया है। और आपका एक क्वेश्चन पूछा गया है आपका पार्ली पेंटिंग से, किससे पूछा गया है? पार्ली पेंटिंग से एक क्वेश्चन पूछा गया है। ये आप याद रखिए, आप जितनी भी पेंटिंग है उसको आप पढ़ के जाइए, और आप म्यूजिक जितने भी इंस्ट्रूमेंट है उनको भी पढ़ के जाइए। और रही बात करंट अफेयर की, वो मैंने आपको बता दिया है, आप रिसेंट की करंट अफेयर पढ़िए और आप यहाँ से जितने भी आंदोलन वगैरह हैं ये सभी पढ़कर जाइए, आपका क्वेश्चन यहीं से बनने वाला है। तो दोस्तों ये तो था हमारा आपका आज का जीएस का क्वेश्चन, जीएस का पोर्शन था। अगर बात करें आगे हम इंग्लिश की, इंग्लिश की बात करते हैं अब हम। इंग्लिश की अगर बात करें इंग्लिश की, इंग्लिश में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं तो देखिए इंग्लिश भी हमारा ओवरऑल 25 क्वेश्चन पूछे गए हैं और इंग्लिश भी एसएससी ने पहले की तरह ही पूछे हैं, totally previous year question, totally previous year question पूछे गए हैं। आप अगर आपने पीछे जो है एग्जाम की तैयारी की थी, अगर आपने उसमें प्रीवियस ईयर अच्छे से किए हैं तो आप क्वेश्चन आसानी से बिल्कुल बना पाएंगे। तो अगर बात करें हम इसमें इंग्लिश में वोकैब वाले पोर्शन की, किसकी, वोकैब वाले पोर्शन की अगर हम बात करें, यहाँ से किस ने क्वेश्चन पूछे गए हैं तो यहाँ से आप देखिए यहाँ से 9 से 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं और ये नौ के 9 से 10 क्वेश्चन जो पूछे गए हैं ये टोटली प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं, टोटली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि बहुत आसान है। और यहाँ से एक क्वेश्चन आया था आपका पैरा से, पैरा से आपके आते हैं 5 क्वेश्चन। पैरा बिल्कुल नॉर्मल था, आसान था, बिल्कुल आसान से आसानी से आप इसको कर सकते हैं। और अगर बात करें हम वॉइस नरेशन की, वॉइस नरेशन से कितने क्वेश्चन थे तो वॉइस नरेशन से भी आपके 3 से 4 क्वेश्चन देखने को मिले हैं। आप इनको भी आसानी से बना पाएंगे अगर आपने थोड़ी बहुत इंग्लिश अच्छे से पढ़ रखी है। और एक डाउट और था बच्चों के कि पी क्यू आर एस से, पी क्यू आर एस से जो है हमारे कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये भी नॉर्मल क्वेश्चन थे, अगर आपने ग्रामर ठीक ठाक से पढ़ रखी है तो आप इनको भी आसानी से बना पाएंगे। तो ये तो था हमारा ओवरऑल इंग्लिश का। अगर बात करें इंग्लिश के, अगर मैं आपको बताऊं कि इंग्लिश का कैसा रहा रिव्यू, इंग्लिश को मैं इजी कहूंगा। क्या कहूंगा, इजी कहूंगा। आपकी इंग्लिश इजी आ रही है और आपका जीएस भी जो है वो इजी आ रही है, क्योंकि 20 क्वेश्चन लगभग सभी बना पा रहे हैं, 18 से 20 क्वेश्चन सभी बच्चे बना पा रहे हैं, तो आप भी आसानी से बना पाएंगे। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रीजनिंग से कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं यह ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले क्वेश्चन तो पूछा गया है कोडिंग डिकोडिंग से। किससे पूछा गया है? कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन पूछा गया है आपका कितना, 2 क्वेश्चन। और 2 क्वेश्चन भी आपका सीधा प्लेस वैल्यू पर आधारित है, जिसमें प्लस हो जाएगा या माइनस हो जाएगा या मल्टीपल। ये आपको याद करके जाने हैं कि एक बार क्वेश्चन को देख लीजिएगा, प्लस वाले और माइनस वाले और मल्टीपल वाले किसके, प्लेस वैल्यू के। आपको सभी नंबरों की जो है प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, तो आप जो है आसानी से क्वेश्चन ये बना पाएंगे। और देखिए अगला, अगला जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया था वो पूछा गया था ब्लड रिलेशन से। किससे पूछा गया था? ब्लड रिलेशन से एक क्वेश्चन हमारा पूछा गया था। और बच्चे बता रहे हैं कि आसान क्वेश्चन था, आप आसान क्वेश्चन तो आराम से बना पाएंगे। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप समीकरण बेस क्वेश्चन जरूर पढ़ के जाएं। समीकरण बेस क्वेश्चन, समीकरण बेस क्वेश्चन से मतलब है कि ए स्टार बी का मतलब है ए बी का पिता है। कुछ ऐसे ऐसे करके क्वेश्चन होते हैं जो आपको तैयार करके जाने हैं, आने की पूरी पूरी संभावना है। संभावना क्या है, ये एसएससी के पेपर में पूछे ही जाते हैं। अगर बात करें हम एनालॉजी की, एनालॉजी अगला टॉपिक है हमारा एनालॉजी। इससे भी हमारा एक क्वेश्चन पूछा गया था और अगला रीजनिंग में आता है हमारा सीटिंग अरेंजमेंट। सीटिंग अरेंजमेंट बहुत फेवरेट टॉपिक है एसएससी का, ये भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके, लगभग दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। और क्वेश्चन कौन सा पूछा गया है? गोले पर आधारित प्रश्न। किस पर? गोले पर आधारित, वर्ताकार मेज हो या गोला हो, और इसमें भी आपका केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं जो व्यक्ति, जो व्यक्ति केंद्र की ओर मुख करके बैठते हैं ना, वो क्वेश्चन बनता है, उस टाइप का क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है। सीटिंग अरेंजमेंट से आप इनको भी हमेशा याद रखिएगा और इनको भी आप तैयार करके जाइए अगर आपका आने वाला एग्जाम है। अगर बात करें सिलोक्स की, सिलोक्स की, सिलोक्स से देखिए हमारा क्वेश्चन पूछे गए हैं दो क्वेश्चन। कितने? दो क्वेश्चन हमारे सिलोक्स से पूछे गए हैं, तो सिलोक्स भी आप पढ़ के जाइएगा। और क्वेश्चन पूछा गया वैन आर से, वैन आर से भी एक क्वेश्चन पूछा गया है। और दोस्तों बात करें अगर हम आगे टॉपिक की रीजनिंग में जो और क्या पूछा गया है, अगला हमारा टॉपिक पूछा गया है आपका ऑर्डर रैंकिंग। क्या पूछा गया है? Order ranking. Order ranking से भी आपका क्वेश्चन पूछा गया है, तो ऑर्डर रैंकिंग भी आप देख के जाइएगा। और क्वेश्चन पूछा गया है आपका क्लासिफिकेशन से भी, क्लासिफिकेशन से भी आपका जो है एक क्वेश्चन पूछा गया है, आप उसको भी याद रखिएगा, इसको भी पढ़ के जाइए। और और क्या पूछा गया है? और क्वेश्चन पूछा गया है नंबर सीरीज से। किससे पूछा गया है? नंबर सीरीज से क्वेश्चन पूछा गया है। कितने क्वेश्चन? दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। और नंबर सीरीज में भी आपका एक था अल्फाबेटिक सीरीज, एक था अल्फाबेटिक सीरीज, अल्फाबेटिक सीरीज से भी जो है दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये भी आपको पढ़ के जाने हैं। और अगर बात करें और टॉपिक की, और टॉपिक क्या क्या पूछे गए हैं रीजनिंग में, रीजनिंग में एक टॉपिक पूछा गया था मैथमेटिकल ऑपरेशन। मैथमेटिकल ऑपरेशन से जो है आपका क्वेश्चन पूछा गया था, वो भी एक क्वेश्चन। इसमें आपको पता है सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें साइन बदल के मल्टीप्लाई या आपका ऐड वगैरह करके आपको क्वेश्चन दिया जाता है, तो आपको साइन चेंज करके आपका आंसर लाना होता है। और अगर बात करें डाइस की, डाइस से भी एक सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है, डाइस से एक क्वेश्चन पूछा गया है, वो भी ओपन डाइस से, ओपन डाइस से पूछा गया है क्वेश्चन। और अगर बात करें आगे, आगे हमारा मिरर इमेज भी पूछा गया है। क्या पूछा गया है? मिरर इमेज से हमारा एक क्वेश्चन पूछा गया है। और दोस्तों हमारा क्वेश्चन पूछा गया है आपका आकृति पूर्ण करने से। आपको पता है कि आपको आकृति दी जाती है, उसमें आपको आकृति को पूर्ण करना होता है। एक क्वेश्चन आपका वहां से पूछा गया है। और आपका एक क्वेश्चन पूछा गया है डायरेक्शन, आपका एक क्वेश्चन पूछा गया डायरेक्शन टेस्ट से। किससे पूछा गया? डायरेक्शन टेस्ट से आपका जो है एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपके ये जितने भी टॉपिक हैं ये एसएससी ने आज पूछे हैं, तो आप इनको ना ध्यान में रख के जाइए, आपको क्वेश्चन यहीं से बनेगा। ये एसएससी ने बता दिया है कि हमारे ये फेवरेट टॉपिक है। और अगर बात करें हम रीजनिंग के लेवल की, रीजनिंग का लेवल कैसा रहा आज का, तो रीजनिंग का लेवल भी आपका आसान रहा। रीजनिंग का लेवल भी आपका जो है आसान रहा, इसको भी मैं इजी ही कहूंगा क्योंकि क्वेश्चन सभी बच्चे लगभग बना के आ रहे हैं। तो अब बात करते हैं हमारा मैथ्स के बारे में। मैथ्स का हमारा क्या लेवल रहा वो भी आप एक बार देख लीजिएगा। मैथ्स का जो है वो किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं। मैथ का भी आपका वही है जो आपका जीएस और रीजनिंग का हाल है, ठीक।
आप देखिए मैथ के, अब मैथ का क्वेश्चन आपको पता है कि 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 25 क्वेश्चन में भी दो पार्ट हैं, एक आपका एडवांस है और एक आपका अर्थमेटिक है। अगर बात करें एडवांस की, एडवांस से कितने क्वेश्चन आज की शिफ्ट में आपको देखने को मिले हैं, तो आपका 9 से 10 क्वेश्चन आपका एडवांस से देखने को मिले हैं और जो आपके बचे हुए 15 से 16 क्वेश्चन हैं वो आपके जो है अर्थमेटिक से देखने को मिले हैं। किससे? अर्थमेटिक से देखने को मिले हैं। और अर्थमेटिक में कौन कौन से टॉपिक से आए हैं देखिए, एक क्वेश्चन तो आपका पूछा गया है सिंप्लीफिकेशन से। किससे? एक क्वेश्चन आपका सिंप्लीफिकेशन से पूछा गया है, आप इसको भी देखिए। और आपका एक क्वेश्चन पूछा गया है आपका जो है ये क्या बोलते हैं इसको, सॉरी दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा गया है आपका डीआई से। डीआई से आपके दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। और आपका अगर बात करें प्रॉफिट लॉस की, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रॉफिट लॉस। प्रॉफिट लॉस भी आपको पढ़ के जाना है। यहाँ से भी लगभग चार क्वेश्चन आज पूछे गए हैं जो कि बच्चों के द्वारा बताए गए हैं। अगर बात करें त्रिकोणमिति की, त्रिकोणमिति त्रिकोणमिति से भी जो है क्वेश्चन पूछे गए हैं। कितने? त्रिकोणमिति से आपके दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। और दो क्वेश्चन किस प्रकार के हैं हमें, एक क्वेश्चन तो आपका है इस पर आधारित, सेक का स्क्वायर थीटा प्लस टेन का स्क्वायर थीटा बराबर वन, एक इस प्रॉपर्टी पर आधारित आपका क्वेश्चन पूछा गया है। और एक क्वेश्चन आपका ट्रिग्नोमेट्री में पूछा गया है पाइथागोरस प्रमेय पर। किस पे? पाइथागोरस प्रमेय के आधार पर आपका एक जो है क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो आप इनको अच्छे से करके जाइएगा, आपका क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। और अगर बात करें हमारा ओवरऑल आज का जो है किस प्रकार का एग्जाम रहा, तो मैं आपको यही कहूंगा कि आपका जो एग्जाम है वो आपका नॉर्मल एग्जाम है आज का। यानी कि आप अगर आपने थोड़ा सा भी अच्छा आप अपनी तैयारी कर रखी है तो आप बिल्कुल अच्छा अटेम्प्ट करके आएंगे, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। और आप आने वाले जितने भी एग्जाम हैं अगर आप उनका एनालिसिस इसी प्रकार से देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को भी लाइक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अब अगले एनालिसिस में। तब तक के लिए इसी प्रकार से अच्छी तरीके से तैयारी करते रहिए और पढ़ते रहिए। जय हिंद।